हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम एक decoration light बनाने वाले हैं, जिसमें फ्रेंड्स हमने rgb light का यूज़ किया है। ये तीन कलर में जलती है फ्रेंड्स, और ये फ्रेंड्स पानी में कभी भी ख़राब नहीं होगी क्योंकि हमने इसको waterproof बनाया है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। इस सबको बनाने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको 10 rgb light की ज़रूरत होगी। इस तरह से आप ये देख सकते हैं, ये 10 आपको एलईडी बल्ब चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपको दो hot glue stick चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपको एल्युमिनियम वायर की ज़रूरत होगी। ये फ्रेंड्स आपको डेढ़ फीट के 10 पीस चाहिए होंगे। इसके बाद फ्रेंड्स इस सबको चलाने के लिए आपको एक पाँच वोल्ट के चार्जर की ज़रूरत होगी। इसमें आप अपने मोबाइल का चार्जर यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें सबसे पहले हमको इसकी वायरिंग करनी है। फ्रेंड्स ये rgb light है, इसमें जो बड़ा वाला लेग रहता है वो पॉजिटिव रहता है, जिसमें हमको रेड कलर के वायर को कनेक्ट करना होता है, और जो छोटा वाला लेग रहता है वो नेगेटिव रहता है, जिसमें हमको ब्लैक कलर के वायर को कनेक्ट करना होता है। तो इस तरह से फ्रेंड्स सबसे पहले हमने रेड वाले वायर को कनेक्ट कर दिया है और जो छोटा वाला लेग है उसके साथ हमने ब्लैक वाले वायर को कनेक्ट कर दिया है। इस सब के बाद फ्रेंड्स आपको जो rgb light का लेग है उसको नीचे की तरफ फोल्ड कर देना है, जिससे फ्रेंड्स वायर लूज ना हो और कभी भी टूट ना जाए। फ्रेंड्स इसी तरह से आपको इसमें एलईडी बल्ब को कनेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमने जो डेढ़ फीट की वायर ली थी उसके साथ हमको इसमें दोबारा से एक और एलईडी बल्ब कनेक्ट करना है। तो सेम इसी प्रकार से फ्रेंड्स आपको एलईडी बल्ब को कनेक्ट करना है। बड़े वाले लेग के साथ फ्रेंड्स आपको रेड कलर का वायर कनेक्ट करना है और छोटे वाले लेग के साथ आपको ब्लैक कलर का वायर कनेक्ट करना है। अब इसके बाद फ्रेंड्स हमको इसमें तीसरा वाला एलईडी बल्ब कनेक्ट करना है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हमको इसमें वायर कनेक्ट कर देना है कुछ इस प्रकार से। आप ये देख सकते हैं जो ब्लैक कलर का वायर था उसको ब्लैक वायर वाले वायर के साथ कनेक्ट करना है और जो रेड कलर का वायर है उसको रेड वाले वायर के साथ कनेक्ट कर देना है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको इसको कनेक्ट करने के बाद जो rgb light है उसके दोनों लेग को नीचे की तरफ फोल्ड कर देना है, जिससे फ्रेंड्स ये ठीक तरह से इसमें लग जाए। इसी तरह से फ्रेंड्स आपको इसमें 10 एलईडी बल्ब को कनेक्ट कर देना है। आप ये देख सकते हैं हमने इसमें 10 एलईडी बल्ब कनेक्ट कर दिए हैं और इसको कनेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स हमको इसको चेक कर लेना है। जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसमें 10 ही बल्ब चल रहे हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको दो hot glue stick की ज़रूरत होगी। इसको फ्रेंड्स आपको इस तरह से काट लेना है। ये हमने 10 पीस लिए हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको जो hot glue stick है उसके ऊपर सोल्डरिंग आयरन की मदद से एक होल करना है।
तो इस तरह से फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं, इसके ऊपर आपको होल कर देने हैं, जिसमें फ्रेंड्स हम जो rgb light है उसको लगाएंगे। आप ये फ्रेंड्स देख सकते हैं इसमें हमने होल कर दिया है। अब इसके बाद फ्रेंड्स हमको इसमें rgb light को कनेक्ट करना है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको इसको कनेक्ट करना है और जो फ्रेंड्स rgb light है उसको आपको ऊपर से अच्छी तरह से फिक्स कर देना है। तो ये फ्रेंड्स आपको सभी जो 10 एलईडी बल्ब हैं उसके साथ कनेक्ट कर देना है। और इसके बाद फ्रेंड्स आपको इसमें hot glue stick ऊपर से लगाना है, जिससे फ्रेंड्स इसकी वायरिंग है वो अंदर की तरफ रहे और ये बल्ब पानी में कभी भी ख़राब ना हो सके। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको इसके ऊपर hot glue stick लगा देना है और कुछ समय के लिए फ्रेंड्स आपको इसको सूखने के लिए रखना है, जिससे फ्रेंड्स ये जो hot glue stick है वो ठीक तरह से इसके ऊपर लग जाए। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको इसमें hot glue stick लगाना है और आप ये देख सकते हैं हमारी rgb light बन चुकी है। ये 100% waterproof है, ये पानी में कभी भी ख़राब नहीं होगी। अब इसको फ्रेंड्स आपको मैं चलाकर दिखाता हूँ। तो इसको चलाने के लिए फ्रेंड्स हम इसमें mobile charger को कनेक्ट करेंगे। इससे पहले फ्रेंड्स हम इसको चेक कर लेते हैं। इसको चेक करने के लिए फ्रेंड्स मैं इसमें एक लिथियम आयन बैटरी का यूज़ कर रहा हूँ, जो कि 3.7 volt की होती है। तो फ्रेंड्स आपको इसको लिथियम बैटरी के साथ कनेक्ट करना है। तो आप ये देख सकते हैं कितनी ब्यूटीफुल ये लाइट लग रही है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको इसको लाइट के साथ कनेक्ट करना है, तो इसके लिए हम इसमें एक चार्जर कनेक्ट कर रहे हैं। फ्रेंड्स जो ब्लैक कलर का वायर है वो नेगेटिव है और वाइट कलर का वायर पॉजिटिव है। तो आरजी जो हमने लाइट बनाई है फ्रेंड्स, उसमें जो ब्लैक कलर का वायर है उसको आपको चार्जर के ब्लैक वाले वायर के साथ कनेक्ट कर देना है। और फ्रेंड्स जो रेड कलर का वायर है उसको आपको चार्जर की वाइट वाली पिन के साथ कनेक्ट कर देना है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको इसको कनेक्ट करना है और इसके ऊपर फ्रेंड्स आपको टेप लगा देना है। तो इस तरह से आपको इसके ऊपर टेप लगा देना है। अब मैं आपको इसको चेक कर कर दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप ये देख सकते हैं इसको आप डायरेक्ट लाइट के साथ भी चला सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये काफ़ी ब्यूटीफुल लाइट मैंने बनाई है आपके लिए। फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब प्लीज़ कर लें।